कई सालों से OBS use कर रहा हूँ, कई सालों से आपसे रूबरू हूँ, आपसे मिलता रहता हूँ वीडियो कॉल के माध्यम से या फिर हम बात करें यूट्यूब के माध्यम से। आप लोगों का डाउट हमेशा कहीं ना कहीं ये रहता ही है कि OBS में Sound Quality कैसे इम्प्रूव करी जाए। देखिए, बहुत सारे फैक्टर्स है। अक्सर मैं डरता था कि लंबे वीडियो बना दूंगा तो शायद वीडियो चलेगा नहीं, बट मुझे लगा कि यार आज इस वीडियो के माध्यम से जो लोग एक्चुअल में OBS की Sound Quality से परेशान हैं, ये मेरा वादा है, अगर इस वीडियो को पूरा आपने देख लिया तो हर एक छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी चीज़ें और आने वाली प्रॉब्लम सबका समाधान मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से कर दूंगा। तो आज कुछ अलग सेटअप है ताकि मैं आपको लिख लिख कर भी एक्सप्लेन कर पाऊँ, इसलिए आज अपने डिजिटल फ्लैट पैनल पे आपके साथ रूबरू हुआ हूँ। और दूसरी बात करें तो यहाँ पर आज मेरी पूरी टेक्निकल टीम मेरे साथ में है जो एक एक पहलू, एक एक पॉइंट पर बात करेंगे। समय नहीं लेते, सबसे पहले शुरुआत करते हैं OBS से। OBS installation कैसे होगी आपको ये नहीं पता तो आप कहीं भी इंटरनेट पे सर्च कर लीजिएगा या फिर डिस्क्रिप्शन में मैं अपने ही वीडियो की लिंक दूंगा। OBS installation आप कर लीजिए। लाइव जाने के लिए टीचर या एजुकेटर या कोई भी क्रिएटर है उसके लिए लाइव जाने के लिए इससे अच्छा सॉफ्टवेयर आपको पूरी दुनिया में नहीं मिलेगा। देखिए, तो सबसे पहले यहाँ पर हम शुरुआत करें तो ये सोर्स सेक्शन आता है जहां पर माइक को ऐड किया जाता है। अब माइक को मैं ऐड करूंगा तो यहां पर आता है ऑडियो इनपुट कैप्चर डिवाइस, इस पर मैं क्लिक करूंगा। आप लोग कई बार इसका नाम नहीं देते हो तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा अनुज एक बार इसका आप नाम दे दीजिए। तो आपको यहां पर आपके माइक का नाम देना ही चाहिए, ऑडियो कैप्चर नहीं, आप इसमें माइक का नाम दे दीजिए। तो ऑडियो वन, ये मेरा जो माइक है ऑडियो वन के नाम से मैंने इसको ओके कर दिया, राइट। तो ये दोनों आ गए, दोनों का नाम सेम है, पता कैसे लगाएंगे कौन सा आपका है कौन सा किसी का है। तो ये समस्या बहुत सौ के पास में आती है। यहाँ पर तो और दुविधा है, दोनों के नाम सेम आ रहे हैं, पर हर बार ऐसा नहीं होता, नाम अलग भी आते हैं। नाम कैसे बदलेगा मैं आपको भी बता दूंगा। तो यहाँ पर गए और इस माइक को हमने पूरी तरीके से निकाला, उसके बाद में इसको हमने क्लोज किया और क्लोज करने के बाद में फिर से हम लोग गए प्रॉपर्टीज पर, तो आप देखोगे एक ही माइक है, है ना। अब ये एक ही माइक है यहां पर, राइट, एक ही माइक है। अब जब मैं इसको फिर से ऐड करूंगा, देखो यहाँ पे फिर से मैं ऐड कर रहा हूं, ये मैंने, ये मैंने ऐड किया, ये मैंने ऐड किया, फिर से इसको क्लोज किया, फिर से मैं यहाँ पर गया प्रॉपर्टीज पर, और प्रॉपर्टीज पे जाने के बाद में दो माइक आ गए। दुविधा क्या, यहाँ पर दो माइक आ रहे हैं। अब ये दो माइक जो आ रहे हैं ना साहब, अब इनका नाम सेम है, फिर भी कंफ्यूजन है। चलो इस कंफ्यूजन को भी थोड़ा सा और क्लियर करते हैं, मिनिमाइज करते हैं और चलते हैं हमारी साउंड कंट्रोल पैनल पर। तो एक बार अनुज आप साउंड कंट्रोल पैनल पे आइए।
तो देखिए साउंड कंट्रोल पैनल, जहां से आप माइक को, तो आपको क्या करना पड़ेगा, साउंड्स पे जाना पड़ेगा, है ना, साउंड, साउंड पे साउंड पे जाना पड़ेगा। साउंड पे जाने के बाद में यहाँ पर आप जाएंगे रिकॉर्डिंग में, है ना। अब रिकॉर्डिंग में आप देखिए कि ये जो आपका माइक है, है ना, ये हेलो हेलो, देखो हेलो हेलो बोलने पर ये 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 हिल रहा है, देखो हेलो हेलो, ये देखो पता चल गया। अब आप क्या करो, इधर क्लिक करो, प्रॉपर्टीज पे जाओ और इस माइक्रोफोन का नाम चेंज करो। इस माइक्रोफोन का नाम बदलिए, इसका डाल दीजिए आहूजा माइक डाल दीजिए, ठीक है, अप्लाई ओके। तो ये नाम हो गया इसका आहूजा माइक। अब आप अपना OBS खोलिए, OBS खोलेंगे, फिर से यहाँ पर जाएंगे, प्रॉपर्टीज में जाएंगे और यहाँ पर देखेंगे तो भाई साहब इसका नाम क्या हो गया, आहूजा माइक हो गया। तो एक भ्रांति जो आपके मन में रहती है ना हमेशा से कि यार इसका नाम दोनों का सेम आ रहा है, अब तो पता चल गया कि अगर आहूजा नहीं आ रहा तो मतलब माइक कोई और ही है ये। तो मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ आहूजा माइक, है ना, और इसको ओके कर देता हूँ, ठीक है। अब आप एक और चीज देखेंगे कि साहब यहाँ पर आपका आहूजा माइक तो चल रहा है। अब बहुत से सज्जन लोगों के उसमें प्रॉब्लम क्या आती है, इको साउंड क्रिएट होने लगता है, ठीक है, मतलब आवाज डबल डबल आती है। समस्या क्या है, थोड़ा सा इसको स्क्रॉल डाउन करें तो आपको ये पता चलेगा कि यहाँ पर मिक्स ऑक्स बाय डिफॉल्ट जब आप OBS को इंस्टॉल करते हैं तो ये भाई साहब स्टार्ट रहते हैं, तो इनको हमेशा कर दीजिए बंद, ठीक है। अगर आप गलती से ये कर लो कि एक और साउंड कैप्चर डिवाइस ले लो और उसमें फिर से आहूजा माइक कनेक्ट कर दो, तो फिर से वो साहब भी कनेक्ट हो जाते हैं, ये प्रॉब्लम भी है, ठीक है। तो अभी तो एक बात समझ में आ गई कि ये हमारा जो OBS वाला माइक है, ये मैं भी यहाँ भी लगा लेता हूँ अभी थोड़ी देर के लिए। तो देखो यहाँ पर अभी मैं बात कर रहा हूँ, कोई फिल्टर कुछ नहीं ऐड किया, तो ये नॉर्मली चल रहा है। पर आप देखो हेलो हेलो हेलो, ये रेड जा रहा है। इसकी कहानी को समझने की कोशिश करते हैं, इसके लॉजिक को अगर आप समझ गए तो मोस्ट ऑफ द टाइम आप एक बहुत अच्छी चीज से तो जीत जाएंगे, जो है हमारे साउंड की जो एकदम से आवाज और वो होती ना। तो देखो आप लोगों को इसकी नॉलेज लेना पड़ेगी इस ट्रैक की। देखो तो सिंपल सी बात है, हमेशा हम लोग क्या बोलते हैं कि रेड जोन में नहीं जाना चाहिए, ये रेड जोन है, इसमें हमें नहीं जाना चाहिए, राइट। तो आपकी आवाज अगर यहां तक जा रही है, ऐसी रेड रेड जा रही है, तो बिल्कुल गलत है फिर, ठीक है। हमें जो काम करना है हमारे लिए वो जो सही जोन है, ग्रीन जोन बोल सकते हैं, तो इतनी जगह पे आपका जो है ना ये बार, जब आप चिल्लाओ भी तो ये यहां तक जाना चाहिए, आप चिल्लाओ भी तो यहां तक जाना चाहिए, रेड पे टच नहीं करना चाहिए, नहीं तो आवाज फटी और इरिटेशन होती है। इस लॉजिक को आपको समझना ही चाहिए। अगर ये आप कर रहे हो तो आपको ध्यान रखना चाहिए, आवाज लाइट आनी चाहिए। क्या होता है, बहुत सी फैकल्टी नहीं है ऐसे पकड़ के ही बोलती है बहुत से लोग, हेलो हेलो दोस्तों कैसा चल रहा है, देखो रेड जोन कितना आगे बढ़ा हुआ है, ये प्रॉब्लम आती है। तो जो लोग वहां से ऐसे पकड़ लेते, अगर मैं इसी को यहाँ पर लगा लूँ तो किसी माइक की हिम्मत नहीं होगी कि ये बहुत ज़्यादा रेड जोन मेरे चिल्लाने पर भी चले जाए, नहीं जाएगी, बहुत ज़्यादा नहीं जा रहा है, इसको भी कंट्रोल करेंगे, ठीक है। चलिए अब एक प्रॉब्लम और जो मैं अपने डे टू डे लाइफ में देखते आया हूँ, भाई साहब हमारे लैपटॉप में जो है ना ये माइक कनेक्ट ही नहीं हो रहा है, आहूजा का, बोया का, ये वो, बड़े परेशान आप भी रहते हैं, पर ये सब समझने वाली बात है। अब थोड़े जैक के कॉन्सेप्ट को समझते हैं ना, तो हम इसको, मैं इस कॉन्सेप्ट को समझाऊं उससे पहले आपको मैं एक ग्रामेटिकली बताना चाहता हूं कि ये देखिए आपका लैपटॉप है, है ना। अब पुराने जो लैपटॉप आते थे उसमें दो जैक आते थे। अगर आपने कोई पुराने लैपटॉप चलाए होंगे ना तो उसमें दो जैक आते थे। पहला जैक जो रहता था साहब, वो रहता था एक माइक का और एक अपने स्पीकर का। तो ये हमारा होता था, इसमें माइक ऐसा बना होता था, ठीक है, और इस पे कुछ एक ऐसा स्पीकर बना होगा, राइट। तो अगर आपके लैपटॉप में ये दो जैक नहीं, सिर्फ और सिर्फ एक जैक आ गए, ठीक है, टेक्नोलॉजी से अपग्रेड होती ना, वैसे ही लोग कामचोर होना स्टार्ट करते। तो ये कंपनी वालों ने क्या करा, अरे एक जैक साइज छोटी करनी है, कॉम्पैक्ट करनी है, कुछ ना कुछ कम कर रहा, तो उन्होंने दोनों जैक को मिला के एक जैक बना दिया। अब इसी जैक में कनेक्ट होता है आपका माइक और इसी जैक में कनेक्ट होता है आपका स्पीकर। अब जो हमारे भाई साहब होते हैं वो लोग कहते हैं कि अरे साहब माइक तो कनेक्ट हो ही नहीं रहा है। तो उसकी समस्या ये है क्योंकि आपके मोबाइल में एडवांस जैक है, सिंगल जैक। अब इसको स्प्लिट करना पड़ेगा और उसको स्प्लिट करने के लिए हमें ये स्प्लिटर लेना होगा। इस स्प्लिटर की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो देखिए यहाँ पर एक माइक है साहब और एक है हमारा हेडफोन के लिए। तो माइक वाला माइक में कनेक्ट किया और ये मेरा एक सिंगल जैक लैपटॉप था, ये लैपटॉप में लगा है। ये समस्याएं आपको भी आती होगी और आप इन समस्याओं से लड़ो, इसका सॉल्यूशन आपको दे चुका है। तो आपको डिस्क्रिप्शन से वो बाय कर लेना है, अगर नहीं है तो अच्छी क्वालिटी का बाय करिएगा, साढ़े तीन सौ चार सौ रुपए का आता है। चलिए फिर से चलते हैं स्क्रीन पे। तो ये तो समझ में आ गया हमको, माइक भी हमने ऐड कर लिया है। अब एक समस्या जो मैं टीचर्स को देखता हूँ, ये समस्या, ये बहुत बड़ी समस्या है साहब। क्या होता है, बेचारे टीचर्स, मैं बेचारे इसलिए कहूंगा क्योंकि टेक्निकल नॉलेज की कमी, टेक्निकल लोग उनके जो बैठे हुए बंदे उनको भी नॉलेज नहीं है, क्योंकि OBS का नॉलेज हर किसी के पास में नहीं है। तो लोग टीचर क्या करते हैं, आते हैं साहब आज एक साल बाद भी, हेलो मित्रों दोस्तों क्या आपको मेरी आवाज आ रही है, मुझे बताइए, कमेंट करके बताइए। साहब अगर आपकी आवाज नहीं आ रही तो आप क्या करोगे, घबरा जाओगे, परेशान हो जाओगे। आपके बच्चों से क्यों पूछते हो लाइव में, आप खुद टेस्ट कर सकते हो। कैसे टेस्ट कर सकते हो वो मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, तो ये हमारा माइक मैं फिर से ऊपर लगा लेता हूँ। ये जो माइक मेरे लैपटॉप से कनेक्टेड है, ये माइक मैंने लगा लिया। Hello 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 hello, mic चल रहा है मेरा यहाँ पे, ठीक है। ये आपको दिख रहा है यहाँ पे माइक मेरा बिल्कुल प्रॉपरली चल रहा है। अब क्या करना होगा आपको, तो आपको अपने यहाँ पर जाना होगा सेटिंग में, और सेटिंग में जाने के बाद में आपको जाना है अपने एडवांस सेटिंग के अंदर। अब आप देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, आइए रोहित यहाँ पे ऐसे वाले डेढ़ सौ दो सौ रुपए के जो स्पीकर आते हैं वो खरीद लेना है। ये स्पीकर आपको अपने दूसरे वाले जैक में लगा देना है। अब ये स्पीकर आपका क्या काम करेंगे, तो जब भी आप लाइव जाओगे तो सबसे पहले अपने बंदे को बोलोगे सामने जो बैठा है, या फिर आप खुद क्या करोगे, यहाँ पर ऑडियो मॉनिटरिंग पर जाकर आप करोगे मॉनिटर एंड आउटपुट। तो जैसे ही आप इस पे ये करोगे, आप इसको क्लोज करेंगे तो अब आप देखेंगे हेलो हेलो, यहाँ पर मेरी आवाज मेरे स्पीकर में भी आना चालू हो गई। तो मतलब लाइव जाने से पहले एक बार ये टेस्टिंग आप कर ले। और आप क्या कर सकते हैं, इसके साथ आप क्या कर सकते हैं, अपना जो अगर कोई बंदा बैठा है ना तो उसको बोले कि भाई तू कान में हेडफोन लगा के बैठ, कहीं पर भी आवाज का कोई डिस्टर्बेंस आए तो इसे ठीक कर। अब ये आवाज यहाँ पर आ रही है, ये इसको पूरा दिख रहा है। अब यहाँ पे फिर से मैं सेटिंग पे जाऊंगा, ये चलने देंगे, या तो आप चलने दीजिए क्योंकि आपको थर्ड पर्सन हेडफोन में स्पीकर पे चेक करना है तो आप ऐसे चेक कर सकते हैं, या तो हेडफोन या स्पीकर पे आपको इसकी ऑडियो की मॉनिटरिंग कर सकते हैं। ये करने का फायदा क्या है, कई बार हम लोग वायरलेस माइक यूज करते हैं, देखिए ये वायरलेस माइक मैं यूज कर रहा हूँ, तो वायरलेस माइक की बैटरी खत्म हो गई तो सामने वाला बैठा हुआ इंसान आपको डायरेक्टली बोल देगा कि सर बैटरी खत्म हो चुकी है, आइए रिकॉर्ड करिए। मैं बैटरी की बात कर रहा था, हमारे भाई साहब ने फटाफट में हेडफोन लगा के चेक कर लिया कि ये आवाज़ ये वाली बैटरी तो खत्म नहीं हो गई। तो ये बस ये चाहिए हमें ना। तो यहाँ पर आपको ये हमेशा स्टार्ट रखना है, ओपन रखना है, ताकि आपके बंदे को इसकी आवाज़ सुनाई दे, ठीक है। अब एक और समस्या जो है ना, समस्या नहीं कहूंगा कि एक और चीज का नॉलेज, अभी मैं इसको ऑफ कर देता हूँ क्योंकि <clears throat> मेरी आवाज़ मुझको आने लगेगी तो ज़्यादा क्वालिटी में और वो डिस्ट्रैक्शन होगा, और Sound Quality बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए तो ये वीडियो बनाया मैंने आज। अब देखिए यहाँ पर एक भाई साहब है हमारे मोनो। ये मोनो क्या कहते हैं, तो देखिए बाय डिफॉल्ट क्या होता है, अभी तो ये मेरा सिस्टम समझदार है इसलिए दो लाइन का मीनिंग क्या होता है, देखो ना, यहाँ जो ग्रीन ग्रीन लाइन देख रहे हो ना, ये पहली लाइन होती है लेफ्ट की और दूसरी लाइन होती है राइट की। कई बार आपके वीडियो में ऐसा होता होगा कि यार कान में आवाज आती है, एक हेडफोन में आ रही है और एक हेडफोन में नहीं आ रही है, जब आप स्पेशली डीएसएलआर और ऐसे कोई कैमरे यूज करते हो तो। तो यहाँ पे अगर आपको एक ही लाइन शो हो रही है, इसका मतलब आपके एक ही लाइन में कान में आवाज आ रही है। आप क्लिक कर दो इस मोनो भैया पे, तो मोनो भाई साहब पे क्लिक करा मतलब अब आपकी आवाज जो है वो टू वे दोनों कानों में डिस्ट्रीब्यूट होगी। ये स्पीकर पे समझ में नहीं आएगा, ये आपको हेडफोन पे समझ पे आएगा, ठीक है। तो मोनो कर दीजिएगा। अब हम थोड़ा और चलते हैं एडवांस लेवल पे। अभी हमने माइक ऐड कर दिया, इसका बता दिया आपको कि टेस्टिंग, तो टेस्टिंग लेवल पे माइक में तो आपको आपको कोई दिक्कत आएगी नहीं, कनेक्ट कैसे होगा ये सारी चीज मैंने आपको बता दी। अब एक और चीज होती है फिल्टर की कहानी। कहानी तो देखिए मैं जिस स्टूडियो में, जिस प्रीमाइसेस में खड़ा हूं, यहां पर फिल्टर ना भी लगाओ तो काम चलेगा, बट आपके जितने भी स्टूडियो ऐसे बने होंगे, है ना, आपने जितने भी स्टूडियो बनाए होंगे वो साउंड प्रूफ स्टूडियो नहीं बनाए और ना बनाना भी नहीं चाहिए, क्योंकि माइक जो है, OBS जो है, ये आपके साउंड प्रूफ स्टूडियो का काम कर देगा, रोक देगा, आपको स्टूडियो में पैसा नहीं खर्च करना पड़ेगा, ये आपकी हेल्प कर देगा। तो देखिए अगर आप भी स्टूडियो बनाना चाहते हैं तो स्क्रीन पे जो नंबर चल रहा है हमसे स्टूडियो बनाइए, डेफिनेटली हमारे पास ये एक्सपीरियंस है और ये एक्सपीरियंस आपके स्टूडियो में जाएगा तो आपको कभी सोचना नहीं पड़ेगा। तो हमारी टीम खुद आपके घर पर आएगी, जिस भी लोकेशन में इंडिया में कहीं पर भी आप स्टूडियो बनवाना चाहते हो, हमारी टीम आपके पास चल कर आएगी और आपको एक ऐसा स्टूडियो बनाएगी जो शायद आपके लिए, आपके टीचिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, प्रमोशन हो गया है, मैं आगे बढ़ता हूँ। अब हम लोग करते हैं ऑडियो में फिल्टर लगाने का, ठीक है। तो ये आप ऐसे फिल्टर लगा सकते हैं। अब फिल्टर कौन सा लगाए ये भी एक क्वेश्चन है। तो फिल्टर लगाने के लिए आप यहाँ प्लस करेंगे और सबसे पहला जो फिल्टर मुझे लगता है वो लगता है, हमें लगता है कि नॉइज गेट लगा लेना चाहिए। नॉइज गेट को ओके कर दीजिए। अब आप देखिए बाय डिफॉल्ट OBS इतना समझदार होता है कि नॉइज गेट की ये फ्रीक्वेंसी, मिनिमम फ्रीक्वेंसी और ये फ्रीक्वेंसी आपकी बिल्कुल नोट करके रखता है नॉइज गेट। तो ये आसपास की जो आवाज़, जो कम फ्रीक्वेंसी वाली आवाज़ है ना, इसको मेंटेन करता है। जैसे फैन की आवाज़ नहीं आना चाहिए या फिर कोई नॉर्मल टाइप कर रहा है उसकी आवाज़ नहीं आना चाहिए, तो ये थ्रेशोल्ड मेंटेन करता है। बाय डिफॉल्ट मैं भी इसे डिफॉल्ट रखता हूँ, इसको बहुत ज़्यादा समझने की कोशिश नहीं करता हूँ, तो मैं थ्रेशोल्ड लगा देता हूँ और इसके बाद में इसको आगे पीछे करके आप सेट कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा जो हमारा इंपॉर्टेंट फिल्टर होता है वो हम लगाते हैं हमारा नॉइज सप्रेशन। तो आप ऑटोमेटिकली इसको यहाँ पर सिंपली इसको यहाँ पर लगा सकते हैं, या फिर आप चाहे तो इस पे क्लिक करके स्पीडेक्स करके ये सप्रेशन लेवल को बढ़ा या कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो नॉइस को सप्रेशन भी करना ज़रूरी है इन केस कहीं पर नॉइस में अगर कोई प्रॉब्लम आपको लग रही है तो ये गेट, ये दोनों फिल्टर आप लगा के आप, आप डिफरेंस फील कर सकते हैं आपके स्टूडियो के अकॉर्डिंग, आपके इंफ्रास्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग, ठीक है। बट मैं आपको क्या रिकमेंड करूंगा कि इसको हमेशा डिफॉल्ट पे ही चलाइए, है ना, ये, ये डिफॉल्ट पे चलाइए। तो ये दो फिल्टर हमने यहाँ पर लगा दिए। अब क्या तीसरा फिल्टर लगाने की जरूरत पड़ेगी? तो तीसरा फिल्टर लगाने की जरूरत मुझे नहीं लगता कोई भी ऐसा फिल्टर आपको अभी लगाना चाहिए। हाँ, एक चीज आप कर सकते हो, यहां पर आपको अगर लगता है, बाकी लिमिटर विमिटर बहुत सारी चीजें, इस पे दिमाग नहीं लगाइएगा, जो आपकी सरसराहट की आवाज ये सब आवाज है ना, ये दोनों फिल्टर से हट जाएगी। तीसरा फिल्टर जो है ये यहाँ पर लगेगा कि अगर आपका वॉल्यूम बहुत कम आ रहा है, मतलब आप ये देखो मैं यहाँ से बात कर रहा हूँ, हेलो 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 जब चिल्ला रहा हूँ तो ये बिल्कुल प्रॉपर आ रहा है, बट आपको लगता है कि अगर ये बहुत कम ग्राफ आ रहा है, आवाज बहुत धीमी आ रही है, तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर इस डीबी को बढ़ा दो, हेलो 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 हेलो, तो ये डीबी थोड़ा सा बढ़ा लो हल्का सा। ये देखिए मैंने मैं, मैं, मैं मैक्सिमम इसको आप फोर फाइव से ज्यादा मत लीजिएगा, लोग ग्यारह बारह दस पे नहीं, फोर फाइव डीबी इस मैक्स या आपकी वॉइस को इन्हांस कर देगा। देखो जैसे अब मैं दूर से ही बोलूंगा, मैं आपको सुना के दिखाता हूँ, अभी आवाज और भी क्लियर आने लग जाएगी। हेलो हेलो, देखिए अब जो थोड़ी देर पहले मेरी आवाज इतनी अच्छी नहीं आ रही थी जब मैं उस टेस्टिंग बता रहा था ना, अब मैंने ये गेन बढ़ा दिया, अब मैं इसको और बढ़ाते जाता हूँ। देखो हेलो हेलो हेलो, अगर मैं इसको और बढ़ाते जाऊंगा तो आप देखेंगे कि इसको हेलो हेलो हेलो, तो देखिए और आवाज तेज हो गई। अभी तो यहाँ स्पीकर छोटे हैं तो चल रहा है, तो इसलिए इसको पांच रखो, ज्यादा नहीं रखो, चार पांच के बीच में रखो। अगर आपको जरूरत पड़ रही है और बढ़ाना है तो बढ़ा के एक बार आप हिट एंड ट्रायल करोगे तभी चीजें सीखोगे। ऐसे कोई आकाश साहूकार आके या Edusquadz टीम से कोई आके आपको प्रो बना दे इस चीज में, ऐसा होता नहीं है। पर मेरे पास जितना छोटा मोटा नॉलेज है मैं आप तक वो पहुंचाने की पूरी कोशिश करता हूँ, राइट। अब ये तो हो गया हमारा डीबी बढ़ाने का। ये राज की बात है, ये मुझे भी नहीं पता थी, मेरे टीममेट ने मुझे बताई है। तो अगर आप चाहते हो कि आप लाइव पढ़ाओ और लाइव पढ़ाने के साथ साथ इन स्पीकर्स की मदद से आप अपने स्टूडेंट्स को भी सुनाओ तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर मॉनिटर एंड आउटपुट तो आपने ले लिया है। कई बार हम इसमें जब बाहर से कोई माइक, एक्स्ट्रा माइक लगाते हैं या फिर कोई भी ऐड करते हैं तो डिले आता है। अब साहब अगर डिले आ रहा है तो पढ़ाने में मजा ना बच्चों को आएगा ना ऑनलाइन वालों को आएगा। तो क्या होता है, सेम टाइम पे अगर आउटपुट चाहिए तो यहाँ पे कनेक्ट कर लो और यहीं से डायरेक्ट, जैसे मैंने इसमें छोटे माइक में स्पीकर में आउटपुट ले रखा है, वैसे ही आप बड़े स्पीकर का आउटपुट ले सकते हो। तो एक ही माइक से आप बहुत अच्छे से मॉनिटर एंड आउटपुट की मदद से आप इस आउटपुट को और लंबा ले जा सकते हो, अपनी क्लासरूम में स्टूडेंट्स को बेस्ट कर सकते हो। तो हाइब्रिड क्लास में OBS बहुत कामगर होगा इस तरीके से। ये सारी चीजें हमारी साउंड की हो गई है। अब देखिए एक और फीचर हमारे OBS ने हमको दे रखा है। क्या होता है कि कई बार आपने साउंड सेटिंग कर ली पूरी, अब आप चाहते हो उस पर कोई छेड़खानी नहीं हो, यहाँ पर जाओ सेटिंग के अंदर, सेटिंग के अंदर जाके आप कर दो हाइड ऑल। आपने हाइड ऑल करा, यहाँ पे हाइड कर दिया, राइट, है ना, इसको भी हाइड कर दो, बाकी सारे हमने अनवांटेड हाइड कर दिए, राइट। अब सिर्फ एक दिख रहा है, अगर ये डिस्कनेक्ट होगा तो ये भी नहीं दिखेगा। तो ऐसे आप बाकी सारे ना जो गलती से कोई बार क्या होता है, कहीं क्लिक हो गया चालू, क्योंकि जब जब लाइव स्ट्रीमिंग में इशू आता है ना तो अच्छे से अच्छे टेक्निकल पर्सन की हवा छूट जाती है, यार सामने फैकल्टी है, हजारों बच्चे हैं पढ़ने वाले, तो प्रॉब्लम आती है। तो आप क्या करो, बाकी सारी चीजों को हाइड कर दो। अब अब आपको जब भी लगे तो यहाँ पर होल्ड करिएगा, अनहाइड ऑल कर दीजिएगा, तो सारे के सारे आपके जो भाई साहब गए हैं वो सारे के सारे आ जाएंगे। पर मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि यहाँ पर सबको आप कर दो, सबको हाइड कर दो, इनको भी हाइड कर दो महाशय को, और एक रखो जो आपका अपना माइक हो उसको रखो। बाकी लोगों को रखने की, बाकी माइक्स को रखने की जरूरत थोड़ी है यार, इतना अननेसेसरी कचरा दिखाना कोई मीनिंगफुल नहीं है। तो इसके अलावा साउंड में और क्या सेटिंग होती है? तो यार इसके अलावा साउंड में और कोई सेटिंग होती ही नहीं है, मैंने तो आज तक नहीं करी। इन तीन चार सेटिंग से मेरा काम चलता है। मैं आपको एक बात यही कहूंगा कि साउंड के अंदर अगर हल्की सी सरसराहट की आवाज भी है ना तो इसे हटाओ, क्योंकि आप एक टीचर हो, आप एक गेमर हो, एक आप डिजिटल क्रिएटर हो, और आप घंटों घंटों किसी को नॉलेज देते हो, और उस घंटों घंटों नॉलेज में अगर आप सोच के देखो कि अगर आपने गलत चीजों को, गलत चीजों से मेरा मतलब है कि इन साउंड को बीच में इरिटेटिंग साउंड को डाला, तो यार बहुत मुश्किल होता है बच्चों के लिए, अपने अपने व्यूअर्स के लिए उन सरसराहट को। क्योंकि देखो आप जो पढ़ा रहे हो उस पर फोकस नहीं होता, वो चर्र चिन चिन ऐसी इरिटेटिंग आवाज आती है ना, उस पर फोकस होता है। Sound Quality बहुत इंपॉर्टेंट होती है। यहाँ तक आप वीडियो को देखने आए हो तो कमेंट कर कर जरूर बताना, क्योंकि मुझे पता है कि इतने लंबे वीडियो को यहाँ तक देखना वही चाहता है जो एक्चुअल में अपने आउटपुट को, अपनी लाइफ के आउटपुट को इम्प्रूव करना चाहता है। तो आपको पहले इस वक्त इस बात की मैं बधाई देना चाहूंगा, और जाते जाते एक बात कहूंगा कि ऑनलाइन टीचिंग में आपकी ग्रोथ नहीं हो रही, इसका रीजन क्या है ये मुझे भी नहीं पता और ये किसी को नहीं पता। पर ऐसे छोटे-छोटे पॉइंट्स, और इस यूट्यूब चैनल पे मैं जितने वीडियोस बनाता हूं ना, सब एक टीचर, एजुकेटर और डिजिटल क्रिएटर्स के लिए, तो वो सारे पॉइंट अगर आप इंप्रूव करना स्टेप बाय स्टेप चालू करोगे तो ये मेरा वादा है कि वो समय दूर नहीं जब आप ये कहोगे कि हमारे बिजनेस को और आगे लेवल पे कैसे लेके जाए। मतलब आपकी ये टेंशन नहीं रहेगी कि व्यूज नहीं आ रहे, ये नहीं आ रहे, बच्चे नहीं आ रहे, और इसको ब्रांड कैसे बनाया जाए। तो देखिए, निष्कर्ष ये निकाल रहा हूं इस बात का कि मैं ऐसे निरंतर अच्छे से अच्छे वीडियो आपके सामने लाता रहूंगा। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, और अगर आप चाहे तो मेरी डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज एप्लीकेशन जो हम बनाते हैं टीचर्स के लिए, एजुकेटर्स के लिए, वो हमसे आप ले सकते हो। हमारी एप्लीकेशन पूरे इंडिया में सबसे यूनिक एप्लीकेशन है, एक बार जरूर डेमो जरूर लीजिएगा। और दूसरा, अगर आप अपना ड्रीम स्टूडियो सेटअप करवाना चाहते हैं तो मुझे लगता है कि हम बहुत सही लोग हैं जो आपकी मदद कर सकते हैं। Thank you so much for watching.